दोस्तों मेरा बताया हो ये एक ग्लास पीलीजे रोजाना आपके शरीर का जितना भी दर्द है हडियों का दर्द, सूजन, मासपेशियों का दुखना या आपका कमर दर्द, या आपको है फुराने से पुराना अर्थरायटेस, गाउ ये सारी समस्यां बिल्कुल दूर हो जाएंगी अगर आपसे बेट से उठा भी नहीं जाता, ठीक से चला फिरा भी नहीं जाता जो आपके रोज के बेसिक काम है, जैसे कपड़े पहनना, नहाना जब आप सोते हैं तो आपको करवट तक नहीं बदला जाता, आपको बहुत जादा दर्द होता है आज सहनी ये दर्द है, बिल्कुल आपसे सहन नहीं हो रहे, आपके शरी में बहुत कमदोरी हा गई है तो एक बार मेरी इस रेमेडी को ट्राय करके जरूर देखें आपको दो दिन दिन में ही आपके हड़ियों के दर्द में, सूजन में फरक नजर आने लगेगा और अगर आप लगातार इसे एक मेने तक लेते हैं, तो आप खुद नोटिस करेंगे कि आपके शरीर में पहले से ज़ादा चुस्ती आ गई है आपके नसों के सूजन चरी गई है, आपका जो अर्थरायटिस था वो ठीक होना शुरू हो गया है आपको अपने अंदर बहुत सारे बदलाव मिलेंगे, जो आपको किसी के सपोर्ट की हर टाइम जरत पड़ती थी, वो बंद हो जाएगी जो भी मेरा वीडियो सुन रहा है या देख रहा है, तो आप से हाठ जोड की रिक्वेस्ट है, कि वीडियो जम कर शेर करना, क्योंकि मुझे अपनी इस रेमीडी पर बहुत जादा भरूसा है और आज को मेरे इस वीडियो को शेर करना बहुत सारे लोगों की जिन्दी को बहुतर बना सकता है क्योंकि जो ये दर्ट से गुजर रहा होता उसको पता होता है कि काश कोई एक उपचार मिल जाओ और मैं ठीक हो जाओ ये चानल पर नहीं है तो चानल को सब्सक्राइब और अगर वीडियो इतना ही पसंद आ रहा है तो प्लीज मेरी महनत के लिए लाइक जरूर करिएगा क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए कुछ बहतर लाने का ट्राय करती हूं जिससे आपके जिंदेगी की प्रॉब्लम्स खतम ह तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ इसके लिए पहले आपको इस बढ़तन ले लेना है उसमें डालना है दो ग्लास पानी और इसमें हमारा जो पहला इंग्रीडियंट होगा वो हमें एड़ करना है एक चमच अजवाइन अजवाइन देखे क्या करती है हमारे शरीर स वाद के प्रभाफ को कम करती है यानि वायू को कम करती है जब हमारे शरीर में वायू की मातला जादा हो जाती है वाद बढ़ जाता है तो हमारे शरीर में नसों में दर्ध होने लगता है सूजन बढ़ने लगती है अर्थराइटेस गाउट जैसी समस्या हमें पेस करनी खतम हो जाएगी क्योंकि अजवाइन आपके खून को साफ भी करती है, ठीक है, अब बढ़ते हैं अपने दूसरे इंग्रीडियन्ट की तरफ, तो हमें इसमें दूसरा इंग्रीडियन्ट आड़ करना है, तेजपता, एक, तेजपता क्या करता है, आपके सारे जितने भी बेस अब हमें क्या करना है, इसको बहुत अच्छे से उबालना है, तेज सेख पे रखकर गैस पर, और हमें जब ये एक ग्लास रह जाए, तब हमें गैस बंद कर देना है, थोड़ा सा ठंडा करके कांचि ए ग्लास में छान लेना है, छानने के बार, अब हम इसमें आड्ट करें अगर बताने लगोंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा लेकिन आप लगा लीजे कि आपके शरीर के लिए वर्दान है तो ज़रूर आट करके पीए और बाकी आपको इसको पीने कर जाल लेते हैं सही समय क्या है तो सही समय है इसका सुभा के समय आपने इसको बाकी इसके साथ बस मेरी एक छूटी से बात जरूर मालनी जाएगा अगर आप चाहते है ना जिंदीगी में आपका पेट आपके जोडों का दर्द ना हो तो हींज होती है ना हींज पिसी हुई उसको चमच में पानी की एक दूबून के साथ घोल करना रात को अपनी नेवल में लगाना शुरू करते हैं आप नोटेस करेंगे कि जितने भी आपके शरीर में वाद का प्रभाग यानि वायू का प्रभाग बढ़ा हुआ था उनको खतम हो जाएगा आपके चोडों का दर्द खतम हो जाएगा साथे साथ आपका डाइजिशन भूस उधर जाएगा और अपना खयाल रखेगा और हमेशा खुश रहेगा मैं हमेशा आपके लिए कुछ नया और बहतर लाती रहूंगी अब मेरा हुगया जाने का समय मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई टेक केर और स्टे हल्दी